Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों आज है 30 सितंबर और 30 सितंबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में एच एस अरोड़ा बन गए हैं भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख। आप लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है, जैसे कि बी एस धनोवा अभी भारतीय वायुसेना के प्रमुख हैं, लेकिन इनका स्थान अब कौन लेने वाले हैं? आर के एस भदौरिया। और आर के एस भदौरिया अभी तक उप प्रमुख थे और इन्हीं का स्थान लेने वाले हैं हम एच एस अरोड़ा। तो कंफ्यूज नहीं होना है। और बात यहाँ पर की जा रही भारतीय वायुसेना की, यानी कि इंडियन एयर फोर्स की। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इंडियन एयर फोर्स की स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को और आज़ादी से पहले इसे रॉयल इंडियन एयरफोर्स के नाम से भी जाना जाता था। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। सबसे इम्पोर्टेंट है इसका मोटो, यानी कि आदर्श वाक्य। तो आईएएफ का मोटो है नभः स्पर्शम दीप्तम, यह संस्कृत में है, यह आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर भारतीय वायुसेना की की जा रही है तो अभी तीन वुमेन्स के नाम करंट से रिलेटेड हैं जो कि चर्चे में रहे हैं। जैसे कि भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर यह बनी है सालिजा धामी, और फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला यह बनी है अवनी चतुर्वेदी, और आईएएफ की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर यह बनी है हीना जायसवाल। तो इन तीनों वुमेन्स के यानी महिलाओं के नाम आप याद रखिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और करंट से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्रियों को दी जाने वाली सेवाओं के संदर्भ में किस एयरपोर्ट को सर्वश्रेष्ठ अवार्ड मिला है? यानी कि जो पैसेंजर को फैसिलिटी दी जाती है तो फैसिलिटीज़ के मामले में कौन सा एयरपोर्ट टॉप पर रहा? तो यह रहा कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और यह है कहाँ? तो कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है केरल में। और मैं आपको बता दूं, जो केरल है, केरल भारत का एकमात्र राज्य है जहां पर चार अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हैं। और यह चार अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है कौन-कौन से? Thiruvananthapuram airport, Kochi airport, Kozhikode airport और कन्नूर एयरपोर्ट। कन्नूर एयरपोर्ट का उद्घाटन पिछले ही साल यानी कि दिसंबर 2018 में किया गया था। यह न्यूएस्ट है और ये चारों एयरपोर्ट है केरल में ही। और चार इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला देश का पहला राज्य है केरल।
और यात्रियों को दी जाने वाली फैसिलिटी के संदर्भ में टॉप पर कौन है? कोचीन एयरपोर्ट। और मैं आपको कोचीन एयरपोर्ट से रिलेटेड एक फैक्ट बता दूं, जो कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है यह भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित एयरपोर्ट है, इसलिए आप यह भी याद रखिएगा। और यह केरल में स्थित है, तो केरल के बारे में जान लेते हैं। केरल की कैपिटल क्या है? तो केरल की राजधानी है तिरुअनंतपुरम। और तिरुअनंतपुरम से आप लोगों को क्या याद आता है? भारत का पहला स्पेस टेक पार्क यह तिरुअनंतपुरम में ही खोला गया है। और साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? साइलेंट वैली स्थित है केरल में ही। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन। सबसे इंपॉर्टेंट है केरल के राज्यपाल, क्योंकि अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं। केरल के नए राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, तो इनका नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत को किस वर्ष तक टीबी से मुक्त करने की घोषणा की गई है? तो यह घोषणा की गई है 2025 तक, यानी कि 2025 तक। तो इसके बारे में आपको बता दूं, 2025 तक केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने भारत को टीबी से मुक्त करने के उद्देश्य से टीबी हारेगा देश जीतेगा नामक अभियान चलाया है। किसने चलाया है? केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने। और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन की कॉन्स्टिट्यूंसी है चांदनी चौक, दिल्ली। और एक चीज़, अभी हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के लगभग 28 लाख से ज़्यादा लोग हैं जो वह टीबी के मरीज हैं, तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यूपीपी की रैंकिंग के अनुसार देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड किसे घोषित किया गया है? तो लगातार छठवें वर्ष एचडीएफसी देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बन गया है। एचडीएफसी यानी कि हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1994 में। इसका मुख्यालय स्थित है मुंबई, महाराष्ट्र में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके एमडी का नाम, तो एचडीएफसी बैंक के प्रेजेंट टाइम के एमडी है आदित्य पुरी। और यह रैंकिंग जारी किसने की है? यह रैंकिंग जारी की है डब्ल्यूपीपी ने। तो डब्ल्यूपीपी के बारे में जान लेते हैं। जो डब्ल्यूपीपी है यह दुनिया की लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग कंपनी है और यह British multinational advertising and public relation company है, जिसकी स्थापना हुई थी 1971 में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके एमडी और सीईओ का नाम। तो डब्ल्यूपीपी के जो एमडी और सीईओ हैं इनका नाम है मार्क रीड। और सबसे वैल्यूएबल ब्रांड कौन बना है? एचडीएफसी। तो इसका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड हार्ट डे कब मनाया गया? यानी कि विश्व हृदय दिवस, यह मनाया गया 29 सितंबर को। और यह क्यों मनाया जाता है? तो आजकल गलत खान पान के चलते और गलत दिनचर्या के चलते जो लोगों में हार्ट की प्रॉब्लम बढ़ते जा रही है, जो हार्ट की बीमारी तेज़ी से फैलती जा रही है, उसी के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए प्रत्येक वर्ष 29 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड हार्ट डे। सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी थीम। तो इस बार के वर्ल्ड हार्ट डे की थीम थी माई हार्ट योर हार्ट. इस बार की थीम थी, याद रखिएगा। और सितंबर में ही कुछ इंपॉर्टेंट डेज सेलिब्रेट किए गए हैं, जैसे कि 16 सितंबर को मनाया गया वर्ल्ड ओजोन डे, इसकी थीम थी 32 इयर्स एंड हीलिंग। 27 सितंबर को मनाया गया वर्ल्ड टूरिज्म डे, जिसकी थीम थी tourism and job a better future for all. क्या थी? Tourism and job a better future for all. और कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि 28 सितंबर को मनाया गया रेबीज दिवस। तो ये चारों इंपॉर्टेंट डे आप ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत अमेरिका जापान के बीच शुरू हुए नौसैन्य अभ्यास का नाम क्या है? तो इसका नाम है मालाबार एक्सरसाइज, जो कि भी हाल ही में भारत अमेरिका और जापान के बीच में शुरू हुआ है। और कहाँ शुरू हुआ है? तो इसकी शुरुआत हुई है जापान के सेसबो शहर के पास। जापान के सेसबो शहर के पास पश्चिमी प्रशांत महासागर में इसकी शुरुआत हुई है। नाम क्या है? मालाबार एक्सरसाइज। और एक चीज, hand in hand, hand in hand Bharat की चीन के साथ एक्सरसाइज है, जो कि दिसंबर 2019 में आयोजित की जानी है। जब इसका आयोजन किया जाएगा तब इसके बारे में आप लोगों को बता दिया जाएगा। और वरुण और गरुण ये दोनों एक्सरसाइज है जो कि भारत की फ्रांस के साथ होती है। आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। गरुड़ एक्सरसाइज है भारत की फ्रांस के साथ और एक है गरुड़ शक्ति। तो गरुड़ शक्ति जो एक्सरसाइज है भारत की इंडोनेशिया के साथ होती है। तो कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूयॉर्क में आयोजित होने वाले गोलकीपर ग्लोबल गोल्स अवार्ड में चेंज मेकर अवार्ड किसे प्राप्त हुआ है? तो यह अवार्ड मिला है पायल जांगिड़ को। और क्यों मिला है? तो बाल श्रम और बाल विवाह को रोकने के खिलाफ जो इन्होंने कार्यवाही की थी, तो इन्हीं की कार्यवाही के चलते इन्हें इस बार का चेंज मेकर अवार्ड दिया गया है। अच्छा, ये अवार्ड दिया किसने है? तो इन्हें यह अवार्ड दिया है Bill and Melinda Gates Foundation ने। और यह है क्या? तो Bill and Melinda Gates Foundation की स्थापना हुई थी 2000 में। और किसने की थी? तो बिल गेट्स और मिलिंडा गेट्स ने इसकी स्थापना की थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? सिएटल, वॉशिंगटन में। और Bill and Melinda Gates Foundation ने ही कुछ समय पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से सम्मानित किया था। और क्यों सम्मानित किया गया था? स्वच्छ भारत अभियान के लिए। इसलिए आप यह भी याद रखिएगा।
और मैंने कुछ क्वेश्चन प्रीवियस इसलिए ऐड किए हैं क्योंकि आज सितंबर का अंतिम दिन है, इसलिए रिवीजन के फॉर्मेट में हम डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में किसे वर्ष 2018 के लिए दादा साहब फाल्के अवार्ड के लिए नामित किया गया है? तो यह नामित किए गए हैं अमिताभ बच्चन जी। और बात यहाँ पर दादा साहब फाल्के अवार्ड की की जा रही है, तो यह अवार्ड क्यों दिया जाता है, यानी कि किस फील्ड में दिया जाता है? तो भारतीय सिनेमा में उत्कृष्ट योगदान के लिए दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया जाता है, जिसकी स्थापना हुई थी 1969 में। और पहली बार किसे दिया गया था? तो पहली बार दिया गया था देविका रानी को। अच्छा, इस अवार्ड में दिया क्या जाता है हम? तो इस अवार्ड में 10 लाख रुपए, एक शॉल और एक गोल्डन लोटस यानी कि स्वर्ण कमल दिया जाता है। और 2018 के लिए अवार्ड किसने जीता है? अमिताभ बच्चन जी ने। और 2017 के लिए किसने जीता था? विनोद खन्ना जी ने। तो ये दोनों नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी तरह का पहला अत्याधुनिक राष्ट्रीय पुलिस विश्वविद्यालय यानी कि नेशनल पुलिस यूनिवर्सिटी, इसकी स्थापना कहाँ की जाएगी? तो इसकी स्थापना की जाएगी ग्रेटर नोएडा, उत्तर प्रदेश में। तो हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की, यहाँ की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। और लखनऊ किसका निर्वाचन क्षेत्र है? तो लखनऊ निर्वाचन क्षेत्र है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। यहाँ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश से ही सबसे ज़्यादा लोकसभा सीटें आती हैं। कुल 80 लोकसभा सीटें हैं जो कि इकलौती उत्तर प्रदेश से ही आती है। और यदि हम करंट से रिलेट करें तो कुछ समय पहले ही उत्तर प्रदेश ने 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाकर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया था, इसलिए इसका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा। और उत्तर प्रदेश में कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं जो कि एग्जाम का पार्ट बनते हैं, जैसे कि दुधवा नेशनल पार्क और पीलीभीत नेशनल पार्क। ये दो नेशनल पार्क हैं जो कि एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछे जाते हैं और यह दोनों स्थित है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेशन को ग्रीन प्लेटिनम रेटिंग से सम्मानित किया गया है? और यह सम्मानित किया गया है सिकंदराबाद स्टेशन। और इसे सम्मानित किया किसने है? तो इसे सम्मानित किया है आईजीबीसी ने, यानी कि इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने इसे सम्मानित किया है। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सिकंदराबाद स्टेशन किस Railway जोन के अंतर्गत आता है? तो यह आता है एससीएल के अंतर्गत, यानी कि साउथ सेंट्रल Railway के अंतर्गत आता है सिकंदराबाद Railway स्टेशन। और एक चीज़, हैदराबाद और सिकंदराबाद इन दोनों को ही जुड़वा शहर के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा परिवहन अंतरिक्ष जहाज यह किस देश ने लॉन्च किया है? और यह लॉन्च किया था जापान ने। आप सभी ने इसका राइट आंसर दिया था।
अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? इसका जो भी आंसर कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और मैं आपको बता दूं, Online Study Point की 1200 प्लस Current Affairs की जो लिंक है आज क्लोज कर दी जाएगी। आज इसका अंतिम दिन है, आप चाहें तो Download कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, जिसमें कि पिछले यानी कि दिसंबर 2018 से लेकर के 9 सितंबर 2019 तक का Current Affairs सेम उसी फॉर्मेट में कवर कराया गया है जिस फॉर्मेट में आप लोगों को क्लास में पढ़ाया जाता है डिटेलिंग के साथ। इसलिए अंतिम मौका है, PDF को Download करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।